Hello friends, welcome to my YouTube channel. और इस वीडियो में हम एनालाइज करेंगे एमसीएक्स कॉपर फ्यूचर। तो let's start with a monthly chart. तो जनवरी में हम मंथली चार्ट पे देख रहे हैं कि कॉपर जो है तो सेवन फोर्टी पे बंद हुआ है, लगभग नेगेटिव टेरिटरी में ट्रेड कर रहा है, लगभग one point one percent loss के साथ फॉर the month. तो ये पहला ही वीक है जनवरी का और हमने जो है तो बेरिश स्टार्ट की है। आप चार्ट पे देख सकते हो कि कॉपर जो है तो एक अच्छी खासी रैली के बाद अभी कंसोलिडेट कर रहा है और यहाँ से जो है तो जिस तरह से पैटर्न है, प्राइस पैटर्न और इंडिकेटर पैटर्न से तो करेक्शन आने की ज़्यादा संभावना है। नीचे जो है तो यहाँ मेजर पिवट पॉइंट है सेवनटीन सेवनटीन का, सेवन हंड्रेड सेवनटीन का, तो उसके नीचे जो है तो बेरिश ट्रेंड चालू होगा और मुझे लगता है कि कॉपर एक लॉन्ग टर्म करेक्शन देना चाहिए, तो इसीलिए नीचे के लेवल पर, और आप देख सकते हैं कि दोनों सुपर ट्रेंड जो है तो फ्लैट हो चुके हैं। तो इसका जो अर्थ होता है तो एक तो साइडवेज कंटिन्यू करेगा शायद कॉपर, और नहीं तो फिर जो है तो एक आगे चल के एक करेक्शन मूव आ सकती है। नीचे के लेवल पे सेवन हंड्रेड सेवनटीन के नीचे जो है तो ट्रेंड बेरिश हो जाएगा और हम जो है तो एक अच्छा खासा सेल ऑफ देखेंगे जो लेकर जाएगा कॉपर प्राइसेस को सिक्स ट्वेंटी एट और उसके बाद में फाइव सेवेंटी एट के लेवल की तरफ। और आप देख रहे हो कि ये फिफ्टी मंथ का जो एवरेज है वो है फाइव फोर्टी पे, तो फाइव फोर्टी का लेवल जो है तो उसके तरफ जो है तो अट्रैक्ट होगा copper future in longer term. तो यहाँ मेरी बाइंग की सलाह नहीं होगी। आपके पास अगर पोजीशन है लॉन्ग टर्म पोजीशन तो इसमें प्रॉफिट बुक करना चाहिए। मुझे लगता है कि लॉन्गर टर्म में कॉपर जो है, कॉपर प्राइसेस जो है तो एक तो कंसोलिडेशन और उसमें उसके बाद में जो है तो बीच बीच में करेक्शन में जाएगी और नीचे के लेवल बिल्कुल आएंगे कॉपर में। तो यहाँ मेरा लॉन्गर टर्म व्यू जो है तो वो बेरिश है, मुझे नहीं लगता कि ऊपर के लेवल कॉपर में देखने को मिल जाएगा फिलहाल के लिए। एक बार देखते हैं, और ये जो फॉल है ये एक्सेलरेट होगा जब सेवन हंड्रेड सेवनटीन का लेवल टूटेगा। अगर उसके नीचे वीकली या मंथली क्लोजिंग आती है तो हम जो है तो सेल ऑफ एक्सेलरेटर एक्सेलरेशन देखेंगे और नीचे के जो लेवल है एस वन का लेवल जो है तो सिक्स थर्टी और उसके बाद में फाइव सेवेंटी एट उसके तरफ हम जाएंगे। अभी देखते हैं वीकली चार्ट। तो वीकली चार्ट पे भी वही अप एंड डाउन चालू है, सिर्फ कंसोलिडेशन चालू है, एक रेंज में फंसा हुआ है। ऊपर जो है तो आठ सौ दस और नीचे के लेवल पे सिक्स एटी का लेवल है, <clears throat> six eighty to eight hundred ten इसके बीच में जो है तो कॉपर मूव कर रहा है लगभग एक दो तीन चार चार महीने से, उसके बीच में ही, नहीं चार महीने नहीं उससे ज़्यादा, लगभग मई से तो सात आठ महीने से जो है तो एक रेंज में ही फंसा हुआ है। तो ऊपर एट हंड्रेड टेन और नीचे जो है तो सिक्स एटी। जैसे सिक्स एटी टूटेगा, आप देख सकते हो कि सिक्स नाइन्टी फाइव अभी जो है तो ये फिफ्टी वीक का एवरेज है। जैसे ये टूटेगा और वो जो है तो शायद को इनसाइड हो ये पिवट के अराउंड, अगर ये टूटता है तो हम नीचे के लेवल फॉर श्योर देखेंगे सिक्स थर्टी और उसके सामने फाइव सेवेंटी एट। अगर यहाँ से रिवर्सल आता है तो फिर से हम जो है तो आर वन तोड़ने की कोशिश करेंगे। आपने यहाँ देखा होगा कि इसने यहाँ तोड़ने की कोशिश की थी जो फ्यूचर are one था, तो ये सुपर ट्रेंड भी कोइंसाइड होता है वहाँ, उसको तोड़ने की कोशिश की, फेल हुआ, अच्छा खासा सेल हो पाया, फिर से नीचे के सुपर ट्रेंड को टेस्ट किया और फिर से अभी जो है तो कंसोलिडेशन फेज चालू है। मगर ये मोस्ट ऑफ the वे मुझे लगता है कि ये नीचे ही ब्रेकडाउन होगा। अभी फिलहाल के लिए जो है तो जैसे स्टोकेस्टिक है उस तरह से मुझे लगता है कि एक बार फिर से ये टच करने की कोशिश करेगा आठ सौ तीन। अगर ये फेल हुआ तो एक अच्छा खासा ब्रेकडाउन आ सकता है। तो अभी तो फिलहाल वीकली चार्ट पे हम एक रेंज में फंसे हुए हैं, ऊपर आठ सौ दस और नीचे सिक्स एटी का लेवल है। अभी डेली चार्ट देखते हैं। डेली चार्ट पे आप देख सकते हो और डेली चार्ट के लेवल जो है तो इस महीने के लिए वैलिड रहेंगे और ये जो है तो इस महीने के लिए टारगेट रहेंगे। तो आप देख सकते हो कि हमने पिवट के ऊपर शुरुआत की थी, मगर वहाँ जो है तो सस्टेन नहीं हो पाया। फिर से हमने जो है तो सुपर ट्रेंड को टेस्ट किया, अभी वहाँ से बाउंस बैक दे रहे हैं। तो यहाँ भी जो है तो जैसे वीकली चार्ट पे यही यहाँ भी हम एक रेंज में फंसे हुए हैं। यहाँ जो है तो एक बड़ी और छोटी दोनों रेंजेस है। आप नीचे देख सकते हो कि सेवन ट्वेंटी और ऊपर जो है तो सेवन सिक्सटी और बड़ी रेंज जो है तो सिक्स एटी और एट हंड्रेड एंड टेन, इस रेंज में हम घूम रहे हैं। तो ये मोस्ट ऑफ the consolidation चालू है कॉपर प्राइसेस में। अगर ये कंसोलिडेशन खत्म होता है और उसके बाद में जरा इंडिकेटर ओवरसोल्ड हो जाते हैं तो एक नया कैटापल्ट मूव आएगा ऊपर की तरफ। तो देखते हैं, अभी तो फिलहाल मुझे मंथली चार्ट पर वैसा कोई सिग्नल नहीं दिखाई देता। अभी शॉर्ट टर्म चार्ट पर बिल्कुल है, तो ये शायद इसी रेंज में घूमता रहेगा कॉपर और उसके बाद में कुछ न्यूज़ फ्लो या फिर एक बार प्राइस बेस बन गया उसके बाद में फिर हम ब्रेकआउट या फिर ब्रेकडाउन देखेंगे। मोस्टली ब्रेकडाउन ही देखेंगे। मेरा व्यू जो है तो मंथली चार्ट को लेकर थोड़ा सा बेरिश है। अभी यहाँ जो है तो हम अभी पिवट के नीचे चले गए हैं। यहाँ मुझे लगता है कि ज़्यादा प्राइस गिरेगा भी नहीं और ज़्यादा ऊपर भी नहीं जाएगा, तो यहाँ हम रेंज में ही फंस चुके हैं। मगर आप जो है तो नीचे के लेवल पे देख सकते हो कि सेवन ट्वेंटी फाइव और नीचे जो है तो सेवन फिफ्टीन पे अच्छे खासे सपोर्ट है। और यहाँ जो है तो स्टॉकेस्टिक भी ओवरसोल्ड जोन को अप्रोच कर रहा था। इस लेवल पे अगर कॉपर आता है तो फिर से एक बाउंस बैक करेगा कॉपर शायद, और ऊपर फिर से हम जो है तो सेवन फोर्टी से सेवन सिक्सटी रुपीज़ के लेवल देखेंगे। तो यहाँ आपको रेंज पे ट्रेड करना है, ऊपर के रेंज पे सेल करना है। जैसे सेवन सिक्सटी के करीब जाता है तो सेल करना है, अभी तो स्टॉप लॉस, छोटा स्टॉप लॉस रखना है। और यहाँ अगर सेवन ट्वेंटी फिफ्टीन के अराउंड आता है तो आपको बाय करना है। मुझे लगता है कि सेवन फिफ्टीन के अराउंड से फिर से एक बाउंस बैक आएगा। तो इस लेवल पे अगर कॉपर आता है <clears throat> month में तो यहाँ जो है तो आपको बाय करना चाहिए। अगर सेवन सिक्सटी वन के करीब जाता है तो वह आपको सेल करना चाहिए विद स्ट्रिक्ट स्टॉप लॉस। तो फिलहाल कॉपर पे जो है तो रेंज बाउंड मूव है, तो रेंज बाउंड मूव बहुत ही बढ़िया होते हैं trading के लिए, क्योंकि आपको पता होता है कि ऊपर कहाँ रेंज है और नीचे कहाँ रेंज है। तो इसकी ये बेस्ट ऑफ the opportunity रहता है, क्योंकि आपका रिस्क आपको छो, बहुत छोटा रहता है, क्योंकि रेंज के बाहर नहीं जाता है यूजुअली स्टॉक या कमोडिटी या भी कोई भी असेट। मगर आपको जो टारगेट पता होता है कि ये कहाँ तक जा सकता है। तो ऊपर इसका सेम है सेवन सिक्सटी और नीचे जो है तो सेवन फिफ्टीन। तो सेवन फिफ्टीन के अराउंड जो है तो हम बाय करने की कोशिश करेंगे और सेवन सिक्सटी के अराउंड हम सेल करने की कोशिश करेंगे विथ स्टॉप लॉस। अभी फिलहाल तो मुझे लगता है कि ये सेवन फिफ्टीन के लिए जा रहा है। तो यहाँ जो ट्रेडर है अगर ये इसके नीचे ट्रेड करता है, सेवन फोर्टी के नीचे ट्रेड करता है, तो हम जो है तो सेवन फोर्टी फाइव के स्टॉप लॉस के साथ हम टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं सेवन ट्वेंटी फाइव और उसके बाद में सेवन फिफ्टीन। अगर ये टूटता है ये लेवल, तो जैसे मैंने बोला कि वैसे बिग रेंज में जा सकता है। तो यहाँ देख सकते हो कि सेवन हंड्रेड का सपोर्ट है, तो ये फिर से सिक्स एटी का सपोर्ट टेस्ट करने के लिए भी जा सकते हैं। अगर ये ये रेंज टूट गई तो सेवन फिफ्टीन की रेंज टूट गई तो हम जो है तो बड़े रेंज में चले जाएंगे और नीचे जो सपोर्ट आता है फिर वो सिक्स एटी के अराउंड आता है, seven hundred to six eighty के अराउंड। तो यहाँ अभी फिलहाल के लिए तो बेरिश रहेगा, मगर यहाँ जो है तो छोटे ट्रेड लेना थोड़ा सा मुश्किल रहेगा और उसमें स्टॉप लॉस जाने की ज़्यादा संभावना है, क्योंकि आप देख रहे हैं कि ये ऊपर नीचे ऊपर नीचे हो रहा है। तो अभी के लिए सेवन फोर्टी के नीचे आप एक ट्रेड ले सकते हो बेरिश, उसमें सेवन ट्वेंटी फाइव और सेवन फिफ्टीन के टारगेट रहेंगे। मगर ये हाई रिस्क ट्रेड है, इसमें स्टॉप लॉस ट्रिगर होने की बहुत ज़्यादा संभावना है। तो ये थोड़ा सा जिनको ये रिस्क नहीं लेना है तो वो अवॉइड कर सकते हो, मगर आपको अच्छी खासी अपॉर्चुनिटी मिलेगी सेवन फिफ्टीन के अराउंड और सेवन सिक्सटी के अराउंड। सेवन सिक्सटी के अराउंड सेल करेंगे, सेवन फिफ्टीन के अराउंड बाय करेंगे विद स्टॉप लॉस, और टारगेट भी सेम रहेंगे। अगर सेवन फिफ्टीन पे बाय करते हैं तो मीडियम टर्म टारगेट रहेगा सेवन सिक्सटी का, सेवन सिक्सटी पे सेल करते हैं तो मीडियम टर्म टारगेट रहेगा सेवन फिफ्टीन। तो कॉपर अभी फिलहाल एक रेंज में है और ये रेंज का जो है वो फ़ायदा उठाइए, ऊपर के लेवल पे सेल कीजिए, नीचे के लेवल पे बाय कीजिए। तो I hope so कि ये जो एनालिसिस है ये आपको हेल्पफुल रहेगा। मैंने आपको मेरा लॉन्ग टर्म व्यू बताया जो इन्वेस्टर के लिए था। वैसे तो कॉपर में investment नहीं कर सकते, मगर जो भी फिजिकल ट्रेडर होंगे उनके लिए ये काम में आ सकता है। बाकी जो फ्यूचर ट्रेडर है उनके लिए शॉर्ट और मीडियम टर्म व्यू ही काफ़ी है। <clears throat> तो ये I hope so कि ये व्यू जो है तो आपके लिए हेल्पफुल रहे। और मैं फिर से एक डिस्क्लेमर दे देता हूँ कि ये मेरा पर्सनल व्यू है, ये मेरा पर्सनल एनालिसिस है। इसका मतलब जो है तो अगर आपको इस पर ट्रेड करना है तो आपके फाइनेंशियल एडवाइजर से बात कीजिए और उसके बाद में ही ट्रेड कीजिए। ये मेरा पर्सनल व्यू है, ये मेरा खुद का एनालिसिस है। इसका मतलब ये सही नहीं सही नहीं सही निकलेगा, इसका कोई ये नहीं है, ये प्रोबेबिलिटी है। तो और हर एक बात हर बार एक याद रखिए कि जब भी ट्रेड करोगे स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेड करना है। अगर स्टॉप लॉस के साथ ट्रेड नहीं करते तो कैपिटल पूरा ब्लो आउट हो सकता है, आपके रिस्क से ज़्यादा आपको जो है तो आपके लॉसेस हो सकते हैं, उससे आपको बहुत सारी दिक्कत भी आ सकती है। तो हमेशा स्टॉप लॉस के साथ ही ट्रेड कीजिए। अगर आपको ट्रेड में कॉन्फिडेंस नहीं है, avoid that trade, simple फंडा। तो प्लीज़ दोस्तों वीडियो को लाइक कर दीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर कीजिए। अगर आपको मेरे वीडियोस अच्छे लगते हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। And thank you for watching this video.
Subscribe now and press the bell icon.